कल प्रधानमंत्री जी ने अपने भाशन में विपक्ष के बारे में बोला था कि विपक्ष अंदोलन की बात कर रहा है मगर जो कृशिक आनून है उनके कॉंटेंट के बारे में और उनके इंटेंट के बारे में विपक्ष नहीं बोल रहा है तो मैंने सोचा आज प्रधानमंत्री जी को खुश करें और जो तीन किसान के बिल हैं खेती के बिल हैं उनके कॉंटेंट का औरंटेंट का कि बात करें हाँ बजट पर बोलेंगे बजट पर बोलेंगे आप शान्त हो जाएए फिर किसान का मुद्दा भी बजट का मुद्दा है आप उनका आदर कीजिए तो बात है कि इन तीनों कानूनों का कॉंटेंट और इंटेंट क्या है तो पहले कानून का कॉंटेंट कोई भी व्यक्ति तो पहले कानून का कॉंटेंट क्या है पहले कानून का कॉंटेंट है कि कोई भी व्यक्ति देश में कहीं भी कितना भी आनाज सबजी फल खरीद सकता है जितना भी खरीदना चाहता है खरीद सकता है तो अगर अगर खरीदी देश में अनलिमिटेड खरीदी होगी तो मंडी में कौन जाएगा मंडी में कौन जाके खरीदेगा तो पहले कानून का कॉंटेंट मंडी को खतम करने का है इसका लक्ष मंडी को खतम करने का है दूसरे कानून का कॉंटेंट क्या है कि बड़े से बड़े उज्योग पती जितना भी अनाज जितना भी फल जितनी भी सबजी स्टॉर करना चाहते है वो स्टॉर कर सकते है कोई लिमिट नहीं जितना वो होट करना चाहते कर सकते है दूसरे कानून का कॉंटेंट Essential Commodities Act को खतम करने का दूसरे कानून का कॉंटेंट जमा खोरी को अनलिमिट तरीके से हिंदुस्तान में चालू करने का अब तीसरा भी कानून है तीसरा कानून का कॉंटेंट तीसरा कानून का कॉंटेंट जब एक किसान हिंदुस्तान के सबसे बड़े उद्योग पती के सामने जाकर अपने अनाज के लिए अपने सब्जी के लिए अपने फल के लिए सही दाम मंगे तो उसे अदालत में नहीं जाने दिया जाएगा तीसरे कानून का कॉंटेंट आपको याद होगा स्पिकर सर सर वाड़ी इस सर वाड़ी इस दर्दे क्यों दर्दे क्यों सुना स्पिकर सर स्पिकर सर आप बजट फैमिली प्लाणिंग का आप बजट पर बात सर सालों पहले सालों पहले फैमिली प्लाणिंग का एक नारा था आपको याद होगा हम दो, हमारे दो अब मैं 맞는र्ipl की बात करता हूँ कानून के miraculous की बात आज क्या हो रहा है जैसे कोरोना दुसरे रूप में आता है वैसे ही ये नारा दूसरे रूप में आया है आज इस देश को चार लोग चलाते हैं आप बजट पर चरक्चा करनेज़ें बजट पर दो और हमारे दो जैसे उस टाइम उस टाइम नाम सब जानते हैं नाम सब जानते हैं आप बोलो हमारे दो यह किसकी सरकार है हम भो हमारे दोटी तो पहले कानून का इंटेंट बताता हूं कि हमारे दो मित्रों में से एक जो सबसे बड़ा मित्र है उसको पूरे हिंदुस्तान के अनाज फल और सब्जी को भेचने का अधिकार ये है पहले पहले कानून का इंटेंट नुक्सान किसका होगा नुक्सान खेलेवानों का होगा नुक्सान छोते भी अपारियों का होगा नुक्सान जो लोग मंडी में काम करते हैं लाखों लोग उनका होगा अब चलिए दूसरे कानून की intent की बात करते हैं दूसरा कानून का intent दूसरे मित्र की मदद करने का है दूसरे मित्र को पूरे देश में अनाज, फल और सब्सक्रिश का मनोपली में जाई है आज फूसरा मित्र चालेश प्रतेशाद हिंदोस्तान का अनाच अपने साहिलों में रखता है यह कॉंग्रेश पार्टिशी प्रेटक नहीं है यह सदन है अगर बज़ेद पेड़ेशन साहिलों में रखेगा हुआ है यह कोई यह सबाव हैं प्रदार ख़ो केहते हैं सर मैं अख्रार मंत्री केके आ Both कि मैंने option दिया है हाँ आपने option दिया है तीन option दिये है पहला option भूख दूसरा option भेरजदारी तीसरा option आदवत्या यह यह तीन option आपने दिये है अब देखिए मामला क्या है मामला यह है कि हिंदुस्तान का सबसे बड़ा बिजनस सबसे बड़ा वियकार अग्रिकल्चर का है 40 प्रतिशद आबादी इससे जीती है 40 लाग करोर रुपे का धंदा है इसमें किसानों को फाइदा मिलता है अजया तो दूसरे कानून का थोड़ा मैं इंटेंट समझा देका हूँ दूसरे कानून का इंटेंट है पानी दो पानी घर जाएगा पानी दो कि दूसरे कानून का इंटेंट है कि एक व्यक्ति को आप पूरे देश के अनाज की स्टॉरिंग की मनोपली दे दो और जब किसान अपने अनाज के लिए सही दाम मांगने जाएगा तो जिसके पास स्टॉरिज की मनोपली होगी कि वो मार्केट में अनाज डालेगा और किसान से कम से कम पैसे में खरीद करेगा और जब वही किसान कंजूमर बनके अपना ही माल खरीदने जाएगा तो वही व्यक्ति अपने गोदाउन से ऑफ네요 अब और बजीत में सतलि अब आप इस धेज के झो रीड की हटी है किसान मज़ब चोटे दुकानगार विया पारी उस रीड की हटी को तोर के तुक्रे तुक्रे तर के दो मित्रों को दे दू Sir, Rule 218, Sir, Rule 218, Sir, Rule 218, Sir, Rule Sir, the debate on appropriation bill shall be restricted to the matters of the public importance or administrative philosophy employed in the grants covered by the bill which have not already been raised while the relevant demands of grants are under consideration. I would like to remind him that he should restrict his speech to the budget number two and he is claiming that 40% of the groceries and other things, vegetables, they are kept in Adhani's and Ambani's place let him prove that, where from, he should place it on the table, he should place it on the table, where can he get all these documents, where 36 cars are, this can authenticate अदिए लिएपोर्ण अश्यों से रिचाखार कृट में जाएगी एजी वेटिए आप बोलने दिजी रहे हैं आप पपी रूल बता रहा है आप सब्सक्राइबा डिसकान को बता दें yr भाचे लोगृआ कर्रिफ लिता न कर्या हूं पार sis में बत्व कर्जा यह उंत है। स्टाँपले के अचि कर्यात के संध ऊला in the rule book. Discussion of general point. अच्छा बाजट में के अग्रिकल्चर मुद्दा नहीं आए तो बाजट में जब अग्रिकल्चर मुद्दा है तो बाजट में क्यों चर्चर नहीं हो सकता अग्रिकल्चर नहीं हो सकता अग्रिकल्चर नहीं हो सकता अग्रिकल्चर नहीं हो सकता अग्रिकल्चर नहीं हो सकत बना इंटरुब एन एंटरूब एने मेंबर वाइल स्थेकिंग बाइज डिसार्ड़नी एप्रेशना गुच्छिंग रहा हुआ है कि अभानी का नाम खुद ने दिया कि अभी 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 तो अभी अभी ऑद्री शुर नां रहे हैं मंत्री वैसा कभी हुआ नहीं मंत्री भाग रहे हैं तो हम दो हमारे दो वो आपको याद होगा वो फोटो होती थी चार हम दो हमारे दो क्यूट से चेहरे थे सुनदर सुनदर चेहरे मोटे मोटे चेहरे हम दो हमारे दो खेट इससे होगा क्या जब ये कानून लागू होंगे तो जो इस देश के किसान है इस देश के मजदूर है छोटे वियापारी है इनका धंदा बंद हो जाएगा इन में से किसानों की खेट चली जाएगी किसान को सही दाम नहीं मिलेगा छोटे दुकानदारों की दुकान बंद हो जाएगी और सिर्फ सिर्फ दो लोग हम और हमारे हम दो और हमारे दो इस देश को चलाएगे हिंदुस्तान का फूड सीकेरिटी का सिस्टम है वो नश्ट हो जाएगा और पहली बार सालों बाद एक बार फिर पहली बार हिंदुस्तान के लोगों को भूख से मरना पड़ेगा रूरल एकोनमी नश्ट हो जाएगी और ये देश रोजगार नहीं पैदा कर पाएगा ये नई चीज नहीं है ये आप मत सोचिए कि ये नया अटेम्ट है पहला अटेम्ट है ये पहला नहीं है ये काम प्रधान मंत्री ने हम दो हमारे दो के लिए पहले नोट बंदी में शुरू किया था पहली चोट नोट बंदी थी आइडिया किया था गरीबों से किसानों से मज़दूरों से उनका पैसा लो बैंक में डालो और हम दो हमारे दो के जेम में डालो स्माल मीडियम सेक्टर को खतम कर दिया किसानों को बरबाद कर दिया वहाँ नहीं रुके फिर गए जी एस्टी गबबर सिंग टैक्स पाँच अलग-अलग टैक्स और फिर से उन्ही बिचारों पर आक्रमन उन्ही किसानों पर उन्ही मजदूरों पर उन्ही व्यापारियों पर आक्रमन फिर करोना आता है करोना के समय मजदूर चिला चिला के कहते हैं हमें बस का टिकेट दे दीजिए हमें ट्रेन का टिकेट दे दीजिए नहीं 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 तुमें नहीं मिलेगा तुम पेडल घर जाओगे मगर टैक्स मैं माननी सदस्य से भी आगरे कर रहा हूं इधर भी आगरे कर रहा हूं माननी सदस्य आज बजट पर चर्चा है अई चलो चलाओ आए मैं आ रहा हूं सर बजट पे सर मैं आ रहा हूं बजट पे मैं सर पांच मिनट में बजट पे आ रहा हूं मैं फाउंडेशन लगा रहा हूं अभी फाउंडेशन तो पहले नोट बंदी फिर जी एस्टी फिर करोना के समय उनी चार पांच दस लोगों को पूरा पूरा कर्ज़ा माग दस लाग करोर रुपे है जो भी आप कर्ज़ा माग मगर हुआ क्या हिंदुस्तान हिंदुस्तान का रोजगार का जो सिस्टम है जो स्मॉल और मीडियम इंडिस्ट्री है वो खतम हो गई आज ये देश रोजगार नहीं पैदा कर सकता है सिद्धी से बात और आज नहीं कल भी ये देश रोजगार नहीं पैदा कर पाएगा क्योंकि आपने इस देश की रीड की हड़ी तोड़ दी है किसान की मज़दूर की चोटे दुकानदार की स्मॉल मीडियम बिजनस की रीड की हड़ी तोड़ दी है मगर ये मत समझिये कि एक किसानों का अंदोलन है ये किसानों का अंदोलन नहीं है आपको बात अभी समझ नहीं आई है ये देश का अंदोलन है और ये किसान सिर्फ रास्ता दिखा रहा है किसान अंदेरे में तौर्च दिखा रहा है और एक अवाज से ये पूरा देश उटने वाला है पूरा देश एक अवाज से हम दो हमारे दो के खिलाफ उटने जा रहा है और ये याद रखिए मैं कह रहा हूं लिख के ले लीजिए आप सोचते हो कि हिंदुस्तान के किसान को मजदूर को छोटे दुकानदार को अपने पैसे से अपने धन से परे कर सकते हो ये आप सोचते हो आप ये सोचते हो आप लिख के ले लो मुझसे किसान एक इंच पीछे नहीं हटने वाला है किसान आपको हटा देगा मजदूर आपको हटा देगा छोटा दुकानदार आपको हटा देगा मगर वो पीछे एक इंच नहीं हटने वाला आपको कानून वापिस लेना ही पड़ेगा अब बात करते हैं बजट की जब बजट पर बात चीट करने का की बात उठी थी प्रेजिडेंट्स अड्रेस पर बात करने की बात उठी थी तो हमने कहा था विपक्ष ने कहा था हमें किसानों के आदर करने के लिए किसानों के सब्जेक्ट पर अकेला बोलने दीजिए एक साथ हम सब मिलके किसानों के मुद्धे पर बोलेंगे स्पीकर सर ने सरकार से पूछा और सरकार ने कहा नहीं किसानों के मुद्धे पार चर्चा नहीं होगी बजट पे होगी और प्रेसिडेंट अड्रेस पे होगी अलग चर्चा किसान के मुद्धे पे नहीं हो सकती तो प्रोटेस में मैं कह रहा हूँ मैं बजट पे आज यहां टिपनी नहीं करने वाला हूँ मैं आज सिरक किसान के मुद्वे पे बोलूँगा और उसके बाद मैं अपना मूठ चुप कर दूँगा अंत में मैं कहना चाहता हूँ कि जो दोसो किसान शहीद हुए उनको इन लोगों ने शरदानजली नहीं दी मैं सब सामसदों से कहना चाहता हूँ मैं अपने बाशन के बाद दो मिनट शहीदों के लिए मौन रहूँगा आप मेरे साथ खरे हो जाएए धन्यवार हो अगरे एक मिनट के आप घंटतрь है एक मरे ंंड आंट मैं यह ता rigor आम मानने सदस्गर्णमाने सदस्गर्ण 방송 लेंस दिए बैठेए है बैठे मेरे बैठे माने प्लीज बैठे ये